तो दोस्तों मेरे YouTube channel में आपका स्वागत है। आज मेरे पास दो चरखी हैं जो कि एक है प्लास्टिक की और एक है कांच वाली। तो मैं आपको अब बताऊंगा कि kaun si Charkhi लेनी चाहिए। तो दोस्तों पहले तो हम बात कर लेते हैं अपनी कांच वाली चरखी की जो कि फाइबर की होती है। तो आप देख सकते हैं इसकी आवाज़ से ये कांच नहीं, एक तरीके का फाइबर होता है। तो ये देखिए इसमें ट्रांसपेरेंट होता है, आपको आर पार भी शायद दिख रहा होगा यहाँ से, तो पूरा यहाँ से आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इसका फ़ायदा ये है कि इसमें डोर आपकी चाहे पूरी भरी हो या कम हो तो इसमें डोर बिल्कुल भी अटकती नहीं। तो आप इसके कोने देख सकते हैं, बिल्कुल एकदम चिकने कोने यहाँ पे हो रखे हैं, तो यहाँ पे डोर नहीं अटकती। जब मैंने भरवाई थी अपनी चरखी में डोर तो ये पूरी यहाँ तक की डोर भरी हुई थी, यह अब इतनी कम हो गई। तो यहाँ तक मैं भरवा के लाया था पूरा इसमें एक, तो यहाँ पे डोर जो है अब कम हो गई। तो मुझे कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि इसमें डोर जो है अटक रही है। तो ये चरखी काफ़ी मज़बूत है, आप देख सकते हैं ऐसे इसकी मज़बूत। कई बार मेरे हाथ से भी ऊपर से नीचे गिरी है, जो हम लोग जैसे तेज़ चरखी करते तो दो तीन बार गिरी तो ऐसा लगा कि टूट जाएगी, लेकिन ये चरखी बहुत मज़बूत निकली। आप लोग इसके जॉइंट देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये जॉइंट इसका दे रखा है। तो ये पता जब हम लोग कर रहे थे चरखी तो ये गिर चुकी थी, तो टूटी नहीं यहाँ पे, तो बिल्कुल मज़बूत है। वहीं एक हमारी तरफ है दूसरी चरखी जो कि ये प्लास्टिक की चरखी होती है और ये अक्सर पहले चला करती थी और इसमें बीच में लकड़ियाँ लगी होती हैं। तो दोस्तों इसमें होता ये है कि ये वाली देख सकते हैं आप, लकड़ियाँ गल चुकी हैं और कुछ लकड़ियाँ जो हैं टूट भी चुकी हैं। तो ये चरखी गिरती थी तो मेनली इसकी लकड़ियाँ ही अंदर से टूटती थी और इसके ये जो आप देख सकते हैं यहाँ से ये लूज़ हो जाते थे कीले, तो चरखी आगे पीछे होने लगती थी। तो ये वाली चरखियों से तो बहुत दिक्कत होने लगी थी पहले। तो ये जो आप देख रहे हैं ये वाली चरखी, इसके कोने भी जो होते थे कभी-कभी सही नहीं होते थे, तो यहाँ पे अटकती थी डोर। और इसमें मैंने अभी मंजा कर रखा अपना पुराना, जितना भी मेरा मंजा पतंग की चरखी का है। तो यहाँ पे ये आप लोग देख रहे हैं इसके कोने, तो यहाँ से फंस जाती थी। और जो इसके बीच में जो वज़न डालने के लिए एक, अ, लोहे का या फिर मट्टी का बीच में लट्टू दिया जाता है, तो अक्सर चरखी जब ये गिरती थी तो वो लट्टू टूट के इधर उधर साइड में हो जाता था, जिससे डिसबैलेंस चरखी हो जाती थी, तो चरखी करते भी बनता नहीं था। तो आप लोग देख पा रहे होंगे इसके जैसे कि लकड़ियाँ अंदर से गल चुकी हैं और ख़राब भी हो चुकी हैं। तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है, अपनी इस वाली चरखी में लकड़ियाँ का कोई सिस्टम ही नहीं है, एक रोल है उसके ऊपर ये चिपकाया गया है कस के, और ये काफ़ी मजबूत चरखी, मुझे भी लग रहा था टूट जाएगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो आपको अगर ये वाला वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो पे लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you for watching video.